हाय फ्रेंड्स, TWIN FLAME की करंट एनर्जी बता रही हूँ। उससे पहले मैं बताती हूँ दोस्तों, आज रात को 10 बजे जो है Past life regression का रिलेशनशिप के ऊपर आधारित एक सेशन होने वाला है। आप चाहो तो उसे अटेंड कर सकते हो। हर संडे को जो है Past life regression के ऊपर एक सेशन होगा, अलग-अलग सब्जेक्ट होंगे, तो आप उसको अटेंड कर सकते हैं। उससे आपकी काफ़ी स्पिरिचुअल मेमोरी जो है बूस्ट हो सकती है, आपके स्पिरिचुअल गिफ्ट्स जो है ओपन हो सकते हैं, आपको काफ़ी मदद आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में हो सकते हैं। सब्जेक्ट चाहे जितना कोई भी हो, ओके, लेकिन जो डीप में आप उतरते हो आपकी लेयर्स निकल जाती है, आपकी गंदगी हट जाती है, आपके स्पिरिचुअल गिफ्ट्स ओपन होते हैं, तो ज़रूर अटेंड करना चाहिए। ओके, बात करते हैं पहले डिवाइन फेमिनिन एनर्जी की। डिवाइन फेमिनिन एनर्जी जो है बहुत ही मतलब जो अवेकनिंग के टाइम पे शायद उन्होंने उतना ध्यान नहीं दिया, क्योंकि शायद वो चीज़ ही अलग थी। कहा जाता है कि भाई TWIN FLAMES को जो है इनर वर्क करना चाहिए, पर रियलिटी ये है कि जो जितना बड़ा सोल शॉक कहिए या जो चेंजेस उनके अंदर ईश्वर कर रहा होता है, उनके कुंडली अवेकन कर रहा होता है, पता नहीं क्या-क्या प्रोसेस उसको, हज़ारों चीज़ें हम उसको बोल सकते हैं। उस प्रोसेस में पॉसिबल नहीं होता है कि आप डीप साधनाओं में उतरो, क्योंकि ऑलरेडी एनर्जी आपके ऊपर ईश्वर डाल रहा होता है। ऐसे में आप खुद अगर meditation से एनर्जी अपने अंदर खींचने की कोशिश करते हो, उस समय काफ़ी तकलीफ़ होती है। मुझे याद है काफ़ी सारे हाई वाइब्रेशनल कहा जाता था, पता नहीं क्या-क्या रियूनियन meditation वगैरह मैं ट्राई करने की कोशिश करती थी। थोड़ा समय अच्छा लगता था, एक आध घंटा, उसके बाद घर मतलब बहुत चिड़चिड़ करती थी मैं, गुस्सा आता था, उस एनर्जी को मैं बर्दाश्त नहीं कर पाती थी। तो मुझे समझ में आता था कि इस वक्त मैं जो हूँ बहुत ही नाजुक कंडीशन में हूँ और मैं कोई भी हाई लेवल का meditation अटेंड नहीं कर सकती। लेकिन अभी के लिए डी एफ जो है आ, कह सकते हैं कि उस घाव से, उस सोल शॉक से थोड़ा उभर चुकी है। अब वो अलग-अलग मेडिटेशंस ट्राई कर रही है, अब अपने ऊपर वर्क कर रही है। कहीं ना कहीं उसको गॉड बता रहा है कि देखो जो तुम जो हो बहुत ही अलग दुनिया से हो, ओके। और ये दुनिया देखो, कोई आम लड़की या कोई नॉर्मल इंसान ये वीडियो ऐसे सुनेगा तो उसके दिल पे अलग असर होगा दोस्तों। इसलिए मैं बताती हूँ कि अगर आप रियल में TWIN FLAME हो तो ही इन बातों को लेना, अदरवाइज़ इसको छोड़ देना। तो डीएफ सोच, डीएफ को मतलब ईश्वर की तरफ से बताया जा रहा है कि तुम लाख यहाँ पे इन्वॉल्व होने की कोशिश करो, जैसे तेल की बूंद पानी से अलग ही रहती है, पानी में मिक्स नहीं हो पाती। उस तरह से थर्ड डायमेंशन में डिवाइन फेमिनिन्स को सोल पर्पस दिए गए। काफ़ी लोगों के साथ वो इंगेज हुई, सोलमेट्स आए, वैम्पायर्स आए, क्लाइंट्स आए और सोल पर्पसेस दिए गए, अलग अलग लोगों से उनको मीटिंग कराया गया। उसमें जो एनर्जी एक्सचेंज हुआ उससे सोल पर्पसेस तो बहुत बने, बट डिवाइन फेमिनिन्स की एनर्जी जो है काफ़ी मतलब लो हो गई। उससे उनको फिर से अपनी ईश्वर की दुनिया याद आने लगी, फिर से वो उस एनर्जी की तलाश में चली गई। कहीं ना कहीं डिवाइन मैस्कुलाइन भी उसको अब अपना सा नहीं लगने लगा, उसको लगा this is part of journey, ये सब कुछ नहीं है जर्नी का। तो मैं मतलब कहीं ना कहीं वो अंदर से उसको ऐसा लगता है उसका लाइफ पार्टनर अगर कोई है तो ईश्वर है जो उसको कंप्लीशन दे सकता है। डिवाइन मैस्कुलिन सिर्फ एक पार्ट है, एक हिस्सा है। जैसे जीवन के कई सारे मोड़ होते हैं, जैसे कोई मोड़ किसी मोड़ पे क्या कह सकते हैं, तो कोई मिल गया इस तरह से, बट भगवान ने जो है ज़रिया बनाया उसको अवेकनिंग का, अदरवाइज़ वो उसके अंदर ही इन्वॉल्व होके उसको ही अपनी पूरी दुनिया ना समझ बैठे। शायद इसीलिए जो है सेपरेशन लाया जाता है, ऐसा डिवाइन फेमिनिन सोचती है। और वो फुल्ली कॉन्सेंट्रेट है साधनाओं में। ओके, मैं खुद भी जो है अपना डेली इनर वर्क का meditation सुनती हूँ और इतनी ज़्यादा हीलिंग मुझे अपनी ही वॉइस से मिल जाती है। मुझे कहीं और से कुछ ना याद आता है ना कुछ, मतलब मैंने बहुत ट्राई किया, लेकिन ये गॉड गिफ्ट है कि जिससे इतनी ज़बरदस्त हीलिंग होती है और बहुत सारे लोग ये ख़रीद रहे हैं, उनके भी बहुत अच्छे रिप्लाई आ रहे हैं। तो डीएनए एक्टिवेशन भी होता है और क्लीनिंग भी होता है उससे, सेवन चक्रा का रोज़ का meditation भी है उसमें, कॉर्ड कटिंग वगैरह सब कुछ, मतलब all in one subconscious healing से लेकर चक्रा का सब कुछ है। मतलब एक meditation आप सुन लो, आपका एक डेढ़ घंटा आराम से meditation हो जाएगा मीठी सी वॉइस से, और आपका जो है चक्रों के ऊपर भी काम हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। You feel कि इससे ज़्यादा हीलिंग आपको कहीं मिल ही नहीं सकती। ओके, अगर आप मेरी आवाज़ आपके दिल को, आत्मा को सुकून देती है तो आपको डेली इनर वर्क का meditation ज़रूर ख़रीदना चाहिए। डिवाइन फेमिनिन्स को क्योंकि रीयूनियन के बहुत मजबूत साइन मिल चुके हैं, पर थ्री डी में वो कब मैनिफेस्ट होगा ये भी डिवाइन फेमिनिन सोच रही है। और इस वक्त के लिए शायद कोई भी डीएफ जो है थ्री डी के माइंडसेट से काम नहीं करना चाहती। मतलब सारी दुनिया जहाँ भागना चाहती है, कंपटीशन में उतर रही है, एक से बढ़कर एक चीज़ें को अप्लाई करती है ताकि वो लोगों को अट्रैक्ट कर सके। ऐसे में डीएफ सोचती है कि मैं मैं इन सब में नहीं हूँ और मैं ये नहीं कर सकती, या मैं अब और जो है अगर कोई डीएफ सोशल मीडिया में है तो अब मैं और ज़्यादा सोशल मीडिया को फेस नहीं कर सकती, मुझे अपनी दुनिया में भी वापस जाना है, ऐसा डीएफ सोचती है। जो एक स्टारसीड डीएफ है उनकी तो और भी स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशंस है और भी स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है कि वो अपनी दुनिया से कनेक्टेड रहे, क्योंकि वो जैसे हिसाब किताब होता है ना, समझ चुकी है कि कितनी लोअर वाइब्रेशंस यहाँ के लोगों की है और कहीं ना कहीं अंदर वो अपनी आत्मा के अंदर झांक के देख रही है और सोच रही है कि जब मैंने इस अर्थ पे जन्म लेने का सोचा तो मैंने कैसे सोचा, कैसे मैंने अप्लाई किया, कैसे मैं तैयार हो गई इस कॉन्ट्रैक्ट को लेकर। यहाँ पे इतने कार्मिक लोग, इतने लोअर वाइब्रेशंस के लोग, इन सबको मैंने कैसे चुना फेस करने के लिए या इनके साथ डील करने के लिए। तो अब क्या हो सकता है, ओके, क्या मैं अपनी दुनिया में वापस जा सकती हूँ या मैं यहाँ पे इनके साथ मतलब ज़ख्मी हो जाऊँगी, क्योंकि जैसे ये हो गया कि भाई आ, मतलब जंगली जानवरों के साथ जैसे फंस गया कोई, इस तरह से डिवाइन फेमिनिन फील करती है और वो सोचती है क्यों ना ऐसा किया जाए कि अपने ही अंदर जो है अपनी दुनिया को कॉल किया जाए। इसलिए डिवाइन फेमिनिन्स पूरी तरीके से अपनी साधनाओं में व्यस्त है और वो जो उनका स्पिरिचुअल वर्ल्ड है, जो उनकी वाइब्स है, जो एक हायर वाइब्रेशन है अपने अंदर फील करना चाहती है और वो सिर्फ अपनी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस पे इस वक्त सोच रही है, ओके, कर रही है, सोच रही है, रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं, फिज़िकल प्रॉब्लम्स भी चल रहे हैं। ऐसे में वो अकेलापन भी फील कर रही है, फ्यूचर के लिए भी थोड़ी सी चिंताजनक हो सकती है, लेकिन उनको पता है कि ये तो स्पिरिचुअल जर्नी है। कार्मिक्स बहुत ही ज़्यादा डिवाइन फेमिनिन्स की लाइफ में हावी हो चुके हैं, ओके, एक तरह से आ, उस चीज़ के लिए स्ट्रेस में डिवाइन फेमिनिन्स हो सकती है कि कहीं उनको स्थान परिवर्तन ना करना पड़ जाए, ओके। तो ये रियलिटी है ट्विन जर्नी की। और रीयूनियन के साइन तो बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं डिवाइन फेमिनिन्स को, साथ ही में जो यहाँ पे मतलब जैसे गॉड खुद ही प्लान कर रहा है कि उनको भगाना एक एक जगह से वहाँ दूसरी जगह भगाना जहाँ पे उनका कोई स्पिरिचुअल ग्रोथ हो सके। ये भी डीएफ समझती है कि भाई अगर उनको कहीं से भगाया जा रहा है तो ये भी एक डिवाइन प्लान है। अगर डिवाइन प्लान को वो खुद से नहीं समझती है तो कार्मिक उस समय बहुत ज़्यादा हावी हो जाते हैं और आपको समझना पड़ता है कि गॉड अब नहीं चाहता कि आप यहाँ पे रहो। तो रीयूनियन के साइन तो उनको मिल रहे हैं, लेकिन डिवाइन मैस्कुलिन की फैमिली की कार्मिक वाइब्रेशंस आ रही है ओके ड्रीम्स के थ्रू हो सकता है, किसी आ, के भी थ्रू हो सकता है। कंटिन्यूसली कार्मिक वाइब्स उनको परेशान कर रही है। तो कहीं ना कहीं उनको समझ में आ रहा है कि ये रीयूनियन भी जो है इतना इजी नहीं है। और कितना भी इसको भगवान पे छोड़ दो फिर भी ये कार्मिक वाइब्स से हम बच नहीं पा रहे हैं। तो क्यों ना मतलब एक तरह से डीएफ जो है खुद ही डिले करना चाहती है अपनी रीयूनियन को, क्योंकि वो नहीं चाहती कि वो किसी भी कार्मिक लफड़े में, पंगे में फंसे या किसी भी लोअर वाइब्रेशन को बर्दाश्त करे। और सच पूछो तो डिवाइन फेमिनिन एनर्जी अकेला रहना चाहती है कि उनको लगता है कि भाई अगर उनका रियूनियन भी हो जाए, जो अभी यंग एज में है ओके या जिनकी भी शादी वगैरह हो सकती है तो वो सोचती है कि भाई मैं मतलब मैं एक नॉर्मल लेडी नहीं हूँ कि मैं एक नॉर्मल लेडी नहीं हूँ। मैं जो है मानो उनकी शादी भी हो जाए तो एक बहू की तरह शायद वो सरवाइव ना कर सके। उनको अकेलेपन की ज़रूरत है क्योंकि अगेन वो लोअर वाइब्रेशंस को फेस करेगी। अगेन उसके मतलब वहाँ पे भी पंगे हो जाएँगे। तो वो उस सोच में भी है कि आगे का उनका लाइफ कैसा होगा, क्योंकि हर जगह आज तक तो उनको लोअर वाइब्रेशंस के लोग ही मिले हैं। तो डीएफ अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के लिए सपने देखना चाहती है, उसमें उतरना चाहती है। अगर उनका कोई स्पेशल प्लेस है, अगर किसी स्पेशल ईश्वर की वो भक्ति करती है, कृष्ण भक्त हो, साई भक्त हो या कोई भी हो, तो ऐसे जगहों पे वो रहना चाहती है ओके स्पेशली डिवाइन फेमिनेंस का ये ड्रीम है कि अगर वो किसी स्पेशल भक्त है ओके कोई देवी भक्त है या कुछ भी भक्त है तो कोई भी उनका ऐसा स्पेशल प्लेस हो सकता है जहाँ पे वो रहना चाहती है, जहाँ पे वो हाई वाइब्रेशंस को फील करती है, ऐसी जगह पे डिवाइन फेमिनेंस रहना चाहती है। तो बात करते हैं डिवाइन मैस्कुलाइन एनर्जी की। डिवाइन मैस्कुलाइन एनर्जी कल से ओके ये कल से एनर्जी शुरू है। बहुत ही मतलब किंग ऑफ़ कप के भी बहुत आगे निकल चुके हैं ओके किंग ऑफ़ कप्स के भी, किंग ऑफ़ कप क्या होता है? भावनाओं से भरा हुआ ओके इतनी भावना उसकी होती है, ट्रू लव जिसका होता है। आ, सच पूछो तो अब तक एक्सप्रेस कर लेना चाहिए थे, लेकिन जो भी डिवाइन प्लान है उसके हिसाब से divine masculine energy continuously flow भेज रही है अपनी uh, मतलब एनर्जेटिक फ्लो भेज रही है अपनी फेमिनिन की तरफ़, और वो उसको मन ही मन इमेजिन करके रोमांटिक ख्यालों में व्यस्त है। तो इस तरह से और बहुत बड़े बड़े towers I think divine masculine की लाइफ में फट रहे हैं। बहुत डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ से जो है, काफ़ी डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ से थर्ड पार्टी रिमूव हो चुके हैं। और दोस्तों डेथ का गार्ड बार बार मेरे इसमें आ रहा है, तो कोई साइकिल्स भी एंड हो रहे हैं, कोई न्यू बिगिनिंग्स भी हो रहे हैं। और मेरे पास कुछ रीडिंग्स आए जिसमें आ, कोई बुरा ना माने अगर मैं, तो मैं देख रही हूँ कि आ, उनके जो पर्सन थे वो आ, मतलब ये मैरिड TWIN-FLAME से, ओके, तो किसी थर्ड पार्टी में थे और वहाँ पे कोई बेबी हुआ और मतलब बेबी को कोई बहुत गंभीर हार्ट प्रॉब्लम या पता नहीं क्या, तो वो चांस है कि वो अब ना रहे, मतलब इस तरह से एंड होते हुए कि भाई ये जो था डिवाइन मैस्कुलिन ना उस लेडी से प्यार करते थे, ना कोई भी मतलब उससे लगाव नहीं था, लेकिन उनको खुद ही समझ में नहीं आ रहा था कि वो इसके पीछे गए तो गए कैसे, ओके। तो मतलब एक डार्क एनर्जी जो होती है, तो उस चीज़ को उन्होंने रियलाइज़ किया, समझ में आया, लेकिन बेबी होने की वजह से वो उस रिलेशनशिप में फंस गए और अपनी जो है रियल वाइफ से थोड़ा दूर हो गए। लेकिन जो कार्ड्स निकल के आ रहे थे कि मतलब जो फीलिंग्स थी उनकी अपनी वाइफ के लिए ही थी, लेकिन एक जो बैंड वाली एनर्जी थी, फिज़िकल अट्रैक्शन कहिए किसी और लेडी के लिए बन जाने की वजह से जो है, या कोई भी ये डार्क अट्रैक्शन भी हो सकता है, तो वो उस रिलेशनशिप में चले गए। वहाँ पे एंडिंग दिख रहा है और न्यू बिगिनिंग फिर से डिवाइन फेमिनाइन के साथ दिख रहा है, मतलब ये मैरिटल रिलेशनशिप्स का है। तो मैं देख रही हूँ कि मुझे ड्रीम्स में भी कुछ ऐसे ड्रीम्स आ रहे हैं जिसमें ये आपके ज़रूरी नहीं है हर ड्रीम मेरे लिए हो, तो ऐसे मतलब थर्ड पार्टी एंडिंग्स के ड्रीम आ रहे हैं। कुछ लोगों की थर्ड पार्टी रियल में हो सकता है कि डेथ की वजह से ही वो एंड हो रही है, और कुछ लोगों की कहीं ना कहीं डेथ का सीन है, ओके, कहीं ना कहीं डेथ का सीन है, चाहे वो इस वे में हो चाहे उस वे में हो, किसी न किसी का डेथ का सीन है और तभी ये जो है थर्ड पार्टीज एंड हो रहे हैं। तो मतलब आज आजकल मैं जब भी रीडिंग करती हूँ कोई ना कोई एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग मैसेज मुझे ड्रीम के थ्रू दिया जा रहा है या टैरो के थ्रू दिया जा रहा है, जहाँ पे बार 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 एक्सट्रीम लेवल पर डेथ कार्ड निकल के आ रहा है। तो चाहे मैं कोई और रीडिंग भी कर रही हूँ, उस रीडिंग से वो मैच भी नहीं हो रहा और फिर भी वो कार्ड जो है निकल के आ रहा है। मतलब कोई स्ट्रांगली मुझे जो है यूनिवर्स कहिए, मेरे स्पिरिट गाइड कहिए, वो एक मैसेज दे रहे हैं। तो कोई ना कोई डेथ का सीन बना हुआ है, तभी ये जो है एंड हो रही है थर्ड पार्टी। मतलब बहुत लोगों की लाइफ में चांस है कि डेथ होने की वजह से थर्ड पार्टी रिमूव हो गई, ओके, मतलब नेचुरली नहीं गई। इस तरह से कुछ लोगों की लाइफ में सीन हो सकता है। भले ही हो सकता है थर्ड पार्टी रिमूव हो जाए, लेकिन फिर भी डिवाइन मैस्कुलाइन अपनी कार्मिक फैमिली में, कार्मिक फ्रेंड्स में, या उनका जो बिजनेस हो सकता है, वर्क प्लेस हो सकता है, वो भी उनका कर्मा है, तो वहाँ पे बहुत ही गंदे तरीके से फंसे हुए नज़र आ रहे हैं, जैसे हर वक्त उनके ऊपर नज़र रखी जा रही है। तो ऐसे में डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही ज़्यादा हेल्पलेस है कि वो अपनी फीलिंग्स को डिवाइन फेमिनिन के साथ शेयर कर सके या उससे कनेक्ट हो सके, लेकिन कोई ना कोई फोर्स है, कोई ना कोई एनर्जी है, यूनिवर्स है, भगवान है जो उनको लगातार डिवाइन फेमिनिन के बारे में सोचने के लिए मजबूर कर रहा है। तो उस लेवल पे वो चाह कर भी ना चाह कर भी सिर्फ डीएफ को याद कर रहे हैं, ओके। तो वहाँ पे सब मतलब बिगड़ा पड़ा है, थर्ड पार्टी के साथ कुछ भी अब उनका अच्छा नहीं है, रिमूव होने के मोड पे ही वो है। मगर थर्ड पार्टी भी अगर रिमूव हो जाती है तो अगेन नई थर्ड पार्टीज़ किसी न किसी वे में आपकी लाइफ में एंटर कर जाएगी। तो डिवाइन फेमिनिन को ये अंदाज़ा भी दिया जा रहा है कि भाई कौन-कौन थर्ड पार्टीज़ तुम्हारी हो सकती है। हो सकता है वर्क डिवाइन मैस्कुलिन का वर्क हो जो दोनों के बीच में आ जाए, या डिवाइन मैस्कुलिन की फैमिली मेम्बर्स हो, दोस्त हो, कोई भी, मतलब अब ये थर्ड पार्टीज फिर से मतलब चेंज हो गए हैं, कोई ना कोई किसी और को थर्ड पार्टी बनाया गया है जो कि अब दोनों के बीच में जो है इंटरफेरेंस क्रिएट करेंगे। तो ऐसे में डीएफ को समझ में आ रहा है कि भाई इस रिलेशनशिप को जो है हीलिंग की ज़रूरत है, गॉड के ब्लेसिंग्स की ज़रूरत है, तो क्यों ना गॉड को ही समर्पित किया जाए और गॉड को ही बोला जाए कि अब जो भी बाधाएँ हैं इस रिलेशनशिप में वो आप ही दूर करिए, इसको हीलिंग दीजिए, इसको ब्लेसिंग दीजिए, ताकि ये रीयूनियन सक्सेसफुली हो सके। अदरवाइज़ दोनों सोल लेवल पे एक हो चुके हैं। डिवाइन मैस्कुलाइन बस लगातार सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं कि वो एक्सप्रेस करे, ओके, वो चांस चाहते हैं, वो एक्सप्रेस करना चाहते हैं, लेकिन कोई ना कोई निगेटिव एनर्जी बीच में आ रही है और उस प्लान को रफा दफा कर रही है। तो इसके लिए आपके आपके लिए ज़रूरी है कि आप शिव का जितना हो सके, क्योंकि ये जर्नी ही स्पिरिचुअल है, शिव शक्ति से रिलेटेड जर्नी है, तो शिव का जितना कर सकते हैं, मंत्र जप हो, साधना हो, शिवलिंग पे जल चढ़ाना हो, ये सब कीजिए अपने, क्योंकि पितृ बहुत बड़ी चीज़ होती है इसमें। अभी पितृपक्ष आ ही रहा है, तो उसमें भी आप जो है बहुत अपने पितरों के लिए कीजिए। भगवद गीता का सेवन चैप्टर पढ़िए, और दान धर्म कीजिए ताकि पितरों की आत्मा को शांति मिल सके। और कोई जो इस लेवल के पितृ होते हैं कि जो आपका अच्छा चाहते ही नहीं, उनको भगवान को समर्पित कर दीजिए, भगवान को बता दीजिए कि भाई आप ही देख लो अब क्या है, हमारे बस की चीज़ नहीं है ये, तो इनको शांति दो या जो भी करना है करो इस लेवल पे। तो इस तरह से भी पितृ होते हैं जो कि जानबूझ के आपको परेशान करना चाहते हैं, अपने आपके सगे होते हुए भी वो नहीं चाहते कि आपको मैरिज लाइफ का सुख मिले या आप अपने व्यवसाय में ग्रोथ करो या कोई भी अच्छी चीज़ आपकी लाइफ में ना हो। तो कार्मिक फैमिली मेंबर्स कहिए या रिलेटिव्स कहिए, बिल्कुल भी डिवाइन फेमिनिन की ग्रोथ को देख ही नहीं पा रहे हैं और वो लगातार ब्लैक मैजिक्स, लगातार बैड मैनिफेस्टेशंस जो कि ड्रीम में डिवाइन फेमिनिन को दिखाया जाता है, भले वो उनको मुंह पे ना बोल पाए, लेकिन वो उस चीज़ को देख रही और सोच रही कि सच में कहाँ फंस गए हैं, मतलब कैसी दुनिया है यहाँ पे, मतलब जिसका अच्छा भी करो वो अच्छा हमारे लिए नहीं, नहीं सोचता, और डीएफ की पर्सनैलिटी को तो कोई समझ ही नहीं सकता। ओके, तो इस तरह से वो ना खुद को एक्सप्रेस करती है, मतलब वो चाहती भी नहीं कि रियल डीएफ क्या है लोगों को पता भी चले। तो इस लेवल पे डीएफ चाहती है कि भाई कुछ चीज़ें जो है हाइड करना ही ठीक है और ऐसे लोगों से दूर हो जाना चाहिए, बट उस वो राह उनको नहीं मिल रही है। ओके, डिवाइन फेमिनिन्स की लाइफ में बहुत सारे कार्मिक्स हैं जिनसे वो मतलब एक्सट्रीम लेवल पे परेशान हो चुकी है। कुछ की लाइफ में हो सकता है कि जीवन मरण तक आ जाए कि उनको डर न लग, लगने लग जाए कि पता नहीं कब ये हमारा गला घोट दे या कुछ हमारे साथ ऐसी हरकत कर दे, तो उससे पहले हमको यहाँ से भाग जाना चाहिए। बट भागे तो कहाँ भागे, ओके, कोई सपोर्टिव जब तक ना हो तब तक भागना भी मुश्किल है। तो ऐसे डिवाइन फेमिनिन्स की लाइफ की कंडीशंस है इस वक्त जो रियल डीएफ है। डिवाइन मैस्कुलाइन मेंटल उलझनों में बहुत फंसे हुए हैं, ओके, मेंटली बहुत उलझनों में वो फंसे हुए हैं, जिससे वो स्टेप उठाना, हो सकता है कि बहुत सारे डीएम स्टेप उठाए, लेकिन जैसे ही समय आता है, एनर्जी आता है, कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी क्रॉस कर जाती है और वो रीयूनियन डिले हो जाता है। इसलिए अब बहुत जब आप कोई रीडिंग पढ़ते हो और सोचते हो कि अभी तो रीयूनियन हो ही जाएगा, तो ये सच नहीं है, क्योंकि एनर्जी चेंज होती रहती है। निगेटिव एनर्जी बहुत डिस्टर्बेंस लाती है उसमें। Okay, energy is like a water, water में जो कलर आ जाए वही वो कलर धारण कर लेती है। उस तरह से रीयूनियन की एनर्जी आती है तो उसमें नेगेटिव एनर्जी, डिले की एनर्जी भी डाल देती है। तो इसलिए आपको ईश्वर से कनेक्टेड रहना है, जो भी आए एक्सेप्टेंस में रहना है, अपनी साधनाओं पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कीजिए। और आज का जो है दस बजे Past life regression का सेशन है, उसको ज़रूर अटेंड कीजिए। और याद रखिए हर संडे ये सेशंस होने वाले हैं Past life regressions के अलग अलग सब्जेक्ट पे, तो आप उसको ज़रूर अटेंड कीजिए, उससे आपकी बहुत स्पिरिचुअल गिफ्ट्स ओपन हो जाएंगे। तो सब्जेक्ट का भी मत सोचिए कि ये सब्जेक्ट मुझे चाहिए या ना चाहिए, सिर्फ डीप में उतरना सीखिए और गॉड की दया से वो ब्लेसिंग्स है कि मैं आपको वहाँ तक पहुँचा सकूँ। तो ज़रूर उसको ट्राई कीजिए। सिर्फ दो सौ रुपये उसकी फ़ीस है, गूगल लिंक पे भी होगा या मोबाइल पे भी होगा। तो मैं एक Reiki grand master हूँ, अगर कोई Crystal ब्रेसलेट आपको ख़रीदना है तो भी आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। Crystal reiki, Pranik healing, Vidyashaktipat, Prosperity Attunement और डेली इनर वर्क का meditation, midbrain activation, music, बहुत सारी चीज़ें हैं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कीजिए। ओके दोस्तों, thank you so much.